हेलो असलाम अलेकूम आज हम अपना व्लॉक शुरू करते हैं अभी सोके उठी हूं मैं क्योंकि हजबंट रहे हैं अभी काम हम शुरू करेंगे अपना आज मैं आपको बताती हूं कि मेरा घर क्या है मैं कहां रहती हूं मैं फिलाल मलीर से ब्लॉंग करती हूं मलीर में रहती हूं और में जिला कुरंगी लगता है घर में कोई नहीं है घर में सिर्फ मैं होती हूं मेरे हजबंट होते हैं बेटी है उसकी शादी कर चुकी हूं मैं तो वह अपने घर पे होती है बेटा अल्लाद ने दिया नहीं है कोई एक ही बेटी थी उसके शादी कर दी 18-19 साल 19 साल की उमर में उसके शादी किये माशालला तो अभी मेरे हस्बंड गए में काम पर व्लॉग बुनाने का मकसद यह के चलो थोड़ा इंसान बीजी रहेगा लोगों से बात चीज रहती है गुपतुशनी र अब वह दिखाते हूं अब वह फ्लाल यह देखें यह मेरे पास परिंदे जिनमें सारा जिन मैं लगती हूं काम करती हूं यह इसको यह चोटा सा मेरा कैटी है इसको फ्लाल अभी बन किया हुआ है क्यूंकि मेरे आना बिली के बच्चे जो ना बिल्ले उठागे लिए बहुत परिशान हुआ हुआ है और यह मेरे पास खरगोश है यह मेरे पास बहुत सा रहते हैं पर अभी जो है यह खतम कर दिये हैं जसे बेटी की शादियू हुए तो यह तक्रीवल थोड़े से ही रह गा है अब ती जो सब्दियों का सीजन आएगा तो यह भी खतम हो में टे गुमने फिरने इए जए लिए में होंगे एक वह सबावाद है वो कि अब और अपना घब यह मेरा घब है ऑट मेरा कृट एप यह मेरा सहन है घया यह मेरा सहन है और ये मेरा खीचन है ये रहा मेरा खीचन चोटा सा घर है साड़कस का उपर मैं रहती हूं नीचे मेरे देवर की फैमली रहती है और ये मेरा कमरा है एक कमरा है कुई है कि ने ये समान से बना होँ एक समान है इसके अंदर काफी ऊपर्ता काफ है तो अभी घरा कांगे शुरू करूंगी घर का सारा काम मुझे करना पड़ता है कोई है नहीं तो जाड़ू पोच्छा इस सारे काम मुझे करने पड़ते हैं मेरे हजबन वैसे जो है वो फिश फ्राई का भी काम करते हैं वैसे वो रिटायर हुए अभी डाउ यूनिवर्सिटी हेल्ट साइंस से और वो मचली का काम भ तो अभी वो बंद है मचली का काम तो अब मचली का काम इंशालला स्टार्ट होगा क्योंके सर्दिया भी आरी है सीजन जो होता है वो हमारा सर्दियों में होता है तो इंशालला वो भी अपना ठीया वगएरा जो है वो बहुत तूड़ गया था बारिशों के पानी में और आज किरांची में बहुत बारिश हो रही है हस से जादा तो अभी वह गए में बिचारे वही सही करवाने के लिए फिर दिखाऊंगे आपको हम लोग जब हमारा मशली का सीजन शुरू होते हैं तो हम लोग मेरे हज़र में फ्राई मशली बेचते हैं तो फिर मैं इंशालला आ आज मैंने आपको अपना घर दिखाया है तो इंशालला आगे भी आपसे बात चीत रहेगी फिर मैं आपसे मुलाकात करती हूं इस जब तक के लिए मुझे इजाज़र दीजे अल्ला हाफिस